और देखते ही देखते कटगरे में खड़ा बेचारा घरीब तंट्या मुल्जिम से मुज्रीम हो गया शिबा पाडल के नोकर को पीटने के लिए IPC सेक्शन 324 चोरी के लिए IPC सेक्शन 378 और उठाई गिरी के लिए IPC सेक्शन 411 के धाथ जै जोहार दोस्तों हमारी रोबिनूट सीरीज के पहले एपिसोड में आपने देखा कि किस तरह सावकारों की सुद्खोरी ने टंट्या भील के पुर्खों की जमीन पर कबजा किया इसी सुद्खोरी ने पहले टंट्या के दादा और फिर माता जीवनी वो पिता भाव सिंग की जान ले ली प्रिटिश इंडिया का सेंट्रल प्रोविंस जिसमें आज का मद्य भारत इस्तीत मद्य प्रदेश का कुछ इससा शामिल है यहां के नर्बदा डिविजन का खंडवाजिला और इसी इलाकी की पंदाना तेसिल से 5 किलमेटर पूरू दिशा में स्तीव एक छोटा सा गाउं पोखर पोखर गाउं भी भारत के किसी टिपिकल विलेज की तरह ही था चारों तरफ हरे भरे खेत खलियान वरुन्देव की क्रपा का अनन्द उठा रहे थे गाउं के लोग अपने खून का पसीना करते थे और इसे पसीने को आंसों में तबदिल करने का इंतजाम भी विक्टोरिया के परतिनीदियों ने कर रहा था इसी इंतजाम को एक व्योस्तित नाम भी दिया दिया गया जमीनदारी जमीन दारी एक ऐसी बेल गारी थी जो सूथ खोरी के बेलों से चलती थी और ये बेल जिसके घर का रास्ता पकड़ लेते थे वो रास्ते पर आ जाता था पोखर गाउं में भी अंग्रेजों ने ये इंतजाम कर रखा था नाचीज का नाम था शिब्बा पाटिल गाउं में साहब का बड़ा दबदबा था पोखर के माल गुजार जो ठेरे पाटिल साब की हवेली के सामने से एक रास्ता गुजरता था जो दक्षिन दिशा में बुरहनपूर और उत्तर में दोलहर फाटे से सीधा जिला खंडवा जाता था अब आते हैं पोखर गाउं के सबसे महत्पूरी स्थान पर जो हमारी कहानी में सबसे ज़्यादा एमियत रखता है पोखर गाउं के उतर दिशा में आने पर एक विशाल का इमली का पेड़ था भाव सिंग के बताया अनुसा टंट्या बरदा से 11 किलोमेटर का फासला पेदल चल कर पोखर पहुचा इतनी दूर चल कर वठ थक चुका था तो उसी बड़े इमली के पेड़ की छाओं में बेट गया पास से ही लोबान की खुशबू आ रही थी टंट्या ने नजर गुमाई और देखा कि कोई धार्मिक इस्तल बना हुआ है कच्ची मिट्टी की बनी दिवारें उसके बीचो बीच एक समाधी इस्तल जिस पर चाद़ चड़ी थी यही था पोखर गाओं का सबसे महत्पुनिस्थान बाबा सेयद इबराहीम नोगजा पीर की धरगा नोगजा बाबा एक सूफी संत थे बाबा की मजार की लंबाई नोगज थी इसलिए उन्हें नोगजा पीर के नाम से भी जाना जाता था इलाके में बाबा के चमतकारों के कसीदे पड़े जाते थे क्या हिंदू, क्या मुसल्मान, राजा हो या फकीर हर कोई बाबा के कदमों में सर जुखाता था उस समय जब भी किसी गरीब को कोई मुश्किल आती थी बस दो ही रहनुमा याद आते थे एक तो पोखर की मजार में लेटे नोगजा बाबा और दूसरे सत्पुडा की वादियों में नागलवाडी शिकरदामप और बेटे भीलड बाबा हिंदू हो या मुसल्मान इस बात पर सभी एक मत थे कि इनके दरबार से आज तो कोई भी खालियात नहीं लोटा नोगजा बाबा के सामने नत मस्तक होकर टंटिया ने शीज जुकाया और भाव सिंग के बता अनुसार चल दिया अपनी जमीन लेने शिबा पाटिल के हवेली पर हवेली के मेन एंटरेंस के अंदर प्रवेश करते ही एक आदमी ने उससे टोका ए किधर जाता है अरे मुंची आने दोसे पीछे से आवाज आती है उची कतकाथी और बड़ी बड़ी घुमादा और मुचे वाले आदमी ने टंटिया का अपनी ओर इशारे से बुलाया हाँ भई कोन है तू और क्या काम है शिबा पाटिल ने टंटिया से पूछा टंटिया ने अपने परिच्चे दिया अच्छा तो तू भावसिंग का बेटा है बड़ा दुख हुआ तेरे बाप की मोच की खबर सुनकर पाटिल चिक्नी चुपडी बाते करने लगा और सीधे साधे टंटिया को काम पर रख लिया फोड़े दिन खेतों में काम करने के बाद एक दिन टंटिया पाटिल के पास पोफचा और अपने पुर्खों की जमीन वापस देने की पात कही शिबा पाटिल के मन में खोड था इसलिए वो ना जायज कहानिया बनाने लगा और बोला देख टंट्या बात तो तू ठीक कह रहा है जमीन तेरे बाप की ही है लेकिन तेरे दादा ने जो कर्ज लिया था उसका एक पेशा भी नहीं लोटाया एसा केसे चलेगा मैं दूंगा वो कर्जा टंट्या बोला हां टिल ने अस्ते हुए बात को टाल दिया पोखर गाओं में तंट्या नोगजा बाबा की मजार के पास ही रहता था जब भी वो उदास होता बाबा की मजार पर जाकर बेट जाता एक यही जगह थी जहां उसे सुकून मिलता था क्या हो टंट्या भीकी बाबी ने अच खाना नहीं खिला है क्या जो आज यहां उदास बेटा है पीछे से आवाज आती है अरे आओ नहाल बड़े दिनों बात दिखे धंदा पानी केसा चल रहा है टंट्या ने अपने दोस्त नहाल से पूछा दोनों में देर तक बाते हु एक सिविल मामला दर्ज कराया लेकिन इसका नतीजा कुछ नहीं निकला पाटिल मालदार था और पुलिस भी उसकी ही सुनती थी फरजी दस्तावेजों के आधार पर कोट ने जमीन पाटिल की बदागर टंट्या को उल्टे पाउं वापस लोटा दिया खंडवा से पोखर और पोकर से खंडवा तारीक फे तारीक और अन्त में कोट का ये फिसला हता शोकर गरीब टंट्या ने अपने दोस्त नहाल की तरफ देखा नोगजा बाबा की मजार पर बेठे दोनों अपनी बेबसी देख रहे थे बाबा के सामने खड़ा होकर टंट्या कहने लगा लोग हमारी दाजी की जमीन हमारी होगी पर नहीं पाठिल के पास तो बहुत पेशा है तुग्या गरीब की जमीन हतिया लेगा टंट्या की लडखराती जुबान नोगजा बाबा से नाराजगी जदा कर शिकाद करने लगी एक तो भाहुसिंग की मोत का गम अभी भूला नहीं था और रही सही कसर पाठिल ने पूरी कर दी बोला बाला टंट्या हर किसी पर जल्दी विश्वास काल लेता था इसी कारान उसे दुख जहलना पड़ा रात भर इसी बारे में सोच सोच कर ढंग से सो भी नहीं पाया था आज तक टंट्या ने अपना हक पाने के लिए साम और द पाठिल का वरसुदिया काम कर रहा था निमारी भाषा में नोकर को वरसुदिया कहते हैं वरसुदिया को देखकर टंट्या का खुन खोल उटा उसने आओ देखाना ताओ और लाटी से दना दन दो तिन धर दी और नोकर अपनी जान बचा कर भाग गया सिधा पाठिल के हव पाटिल का रिष्टदार था दोनों ने कट्टा होकर तुरंद बग्य उठाई और पोखर से 17 किलोमेटर उत्तर में छेगाओं थाने पर जाकर एक की किस लगा दी। शिबा पाटिल ने अपने रिष्टेदार हिमत पाटिल के साथ मिलकर भोले भाले टंटिया पर चोरी और उठाई गिरी के जूटे इल्जामात लगाए। इन इल्जामों को और ठोस रुप देने के लिए जूटे गावाह भी पेदा किये गए। अपनी कलम उठाई और शुरू हो गये हर हिंदी मुवी की वही गिसी पीटी लाइन लेके। तमाम सबूतों और गवाहों को मद्द नजर रखते हुए यह आदालत इस नतीज़े पर पहुची है कि फलाना डुमकाना वगेरा वगेरा। और देखते ही देखते कटगरे में खड़ा बेचारा घरीब तंट्या मुलजिम से मुजरीम हो गया। शीबा पटल के नोकर को पीटने के लिए IPC सेक्शन 324, चोरी के लिए IPC सेक्शन 378 और उठाईगिरी के लिए IPC सेक्शन 411 तंट्या को दो साल की रिगोरस इंप्रिजमेंट यानि दो साल की सस्रम कारावास की सजा मुकरर हुई। सजा होते ही टंट्या को पुलिस ने खंडवा सेंटरल जेल में डाल दिया। इधर बाहर नहाल को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने एक अरजी बनवाई और खंडवा सेशन कोर्ड में पहुँच गया। नोकजा बाबा की मेहर हुई और सेशन जज ने निचली अदरत का फेशला रद्द कर दिया और टंट्या को बाईजद बरी कर दिया। टंट्या को आजाद देखकर पाटिल की छाती पर साप लोटने लगे। एक बार फिर उसने अपना जाल बिचाया, पुलिस वालों को रिश्वत दी और एक और एफायार टंट्या के खिलाव लिखवा द गाउं के जमीनदार साहब की तरबदारी करते थे, बदले में लोट साहब भी साहुकारों का समर्दन करते थे, घरीब दोनों पाटों के बीच में पड़े गेहों की तरह दोनों दरब से पीशते थे, आज इनी चक्की के दो पाटों के बीच में टंट्या आ गया था, कोड परफिर सब्सक्राइब गार। आंग्या जिसी है ना जमका आप सुए ना जमका या थ्नारा पलमयाई धमका अरे खुलो हो दे जेले बाप ठर टंक्यो यो चले और धीन तवा चको गेटो देश पर जान नुटई